सो दोस्तों, आपका भी facebook account hack हो चुका है, आप काफ़ी परेशान हो, आप अपने अकाउंट को रिकवर नहीं कर पा रहे हो, आपने काफ़ी वीडियोस देख ली बट आपको कहीं पे भी सॉल्यूशन नहीं मिला है जो कि आप अपने facebook अकाउंट को रिकवर कर पाओ। सो आज की इस वीडियो में आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपका आपका हैक्ड अकाउंट को रिकवर करवाऊंगा। आप लोगों ने इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है एंड स्किप नहीं करना है एंड जो भी मैं बताऊं मेथड आप लोगों ने अच्छे से समझना है एंड फॉलो करना है। अगर आप लोग अभी हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, इससे आपको भविष्य में भी इसी तरह की लेटेस्ट इंफॉर्मेशन वीडियो मिलती रहेंगी। चलो गाइस, मेरे पास एक अकाउंट है जो कि हैक हो चुका है एंड नोटिफिकेशन मिल चुका है। जो ईमेल है हैकर ने हमारी रिमूव कर दी है, बट आपके facebook अकाउंट में ईमेल ऐड नहीं थी तो आपको नोटिफिकेशन कहाँ मिलेगा, आपको नोटिफिकेशन नहीं मिला, आप कैसे अपने हैक्ड facebook अकाउंट को रिकवर करोगे, सब कुछ यहाँ पे इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। बट आप लोगों ने इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करते रहना है। सो यहाँ पे जो ईमेल हमारी ऐड थी, यहाँ पे देख सकते हो need help with finding your account, यहाँ पे हमारा कोई भी अकाउंट नहीं है इस ईमेल से। सो हमें क्या करना है जो कि हमारा अकाउंट रिकवर हो जाए। सबसे फर्स्ट आप लोगों ने करना क्या है, देखो सबसे फर्स्ट आप लोगों ने एक दूसरा अकाउंट लेना है, ठीक है। तो दूसरा अकाउंट लेना है, उससे आपको अपने अकाउंट को सर्च करना है जो अकाउंट आपका हैक हो चुका है। सो यहाँ पे मैंने दूसरा अकाउंट यहाँ फेसबुक में लॉगिन कर लिया है। अब मैं जो हमारा अकाउंट था हैक हो चुका है उसको यहाँ पे मैं इस अकाउंट से सर्च करूँगा। यहाँ पे सर्च बार के ऑप्शन पे क्लिक करना है आप लोगों ने भी इसी तरह से, एंड जो भी आपके अकाउंट का नेम था वो यहाँ पे टाइप करना है। सो यहाँ पे मैं अपने अकाउंट का फुल नेम टाइप कर दूंगा एंड टाइप करने के बाद यहाँ पे सर्च कर लूँगा एंड हमें इस नेम से काफ़ी सारे अकाउंट देखने को मिल जाएंगे, आप लोगों को भी मिल जाएंगे। आप लोगों ने अपना अकाउंट में जो भी डीपी लगी थी आप लोगों ने उस पर क्लिक करना है एंड जो भी आपका अकाउंट था उसको ओपन कर लेना है। सो मेरे पास ये मेरा अकाउंट है जो कि आपको दिखा दिया है। आप लोगों ने अपने अकाउंट की लिंक को कॉपी कर लेना है, ठीक है। इतना तो आप कर ही सकते हो, अपने अकाउंट को किसी भी अकाउंट से जाकर सर्च कर लेना है, ठीक है। तो एंड आप लोग लिंक कॉपी करके आपने अपना एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है। उस ब्राउज़र में अपनी अकाउंट की लिंक को पेस्ट करना है। पेस्ट करने के बाद जितना भी न्यूमेरिकल नंबर के आगे फेसबुक डॉट कॉम ये सब कुछ लिखा है इसको कट कर देना है। कट करने के बाद अब यहाँ पे जो भी आपका लास्ट पासवर्ड था, लास्ट पासवर्ड था वो यहाँ पे एंटर करना है। देख लो भाई, यहाँ पे लास्ट पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड वाला इंटरफेस दिखेगा एंड यहाँ पे बोलेगा कि आपके अकाउंट का न्यू पासवर्ड बन चुका है। बट यहाँ पे हमें न्यू पासवर्ड नहीं पता है क्योंकि हमारे अकाउंट में से ईमेल रिमूव हो चुकी है हमारी एंड नंबर भी रिमूव हो चुका है। सो हमारा अकाउंट यहाँ पे फाइनली हैक हो चुका है। सो आप लोगों ने क्या करना है, जो भी आपके अकाउंट का लास्ट पासवर्ड था अकाउंट को हैक होने से पहले वो पासवर्ड को आप लोगों ने तीन बार ट्राई करना है, जो कि मैं यहाँ पे तीन बार ट्राई कर देता हूँ। आप लोगों ने इसी तरह से अपने पासवर्ड को तीन बार ट्राई करना है, ठीक है। ट्राई करने के बाद यहाँ पे लॉगिन के बटन पे क्लिक कर देना है। जस्ट आप लोगों ने यहाँ पे क्या करना है, फिर यहाँ पे आप लोगों ने फॉरगेटन पासवर्ड वाला ऑप्शन दिख जाएगा, आप लोगों ने इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आपके सामने फाइंड योर अकाउंट वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सो आप लोगों ने यहाँ पे ईमेल सर्च वाला ऑप्शन ओपन कर लेना है एंड आपके जो भी हैक्ड अकाउंट था उसका फुल नेम यहाँ पे टाइप कर लेना है। सो यहाँ पे मैं अपने हैक्ड अकाउंट का फुल नेम टाइप कर लेता हूँ, ठीक है। फुल नेम यहाँ पे टाइप होने के बाद आप लोगों ने जस्ट सर्च के बटन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे जो भी इस नेम से अकाउंट होंगे सारे अकाउंट आ जाएंगे फेसबुक के, ठीक है। तो आपका आपने अपने अकाउंट को यहाँ पे देख लेना है, आपका अकाउंट कौन सा है, ठीक है। तो आप लोगों ने क्लिक कर देना है उस अकाउंट पे एंड यहाँ पे आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, ईमेल पे कोड सेंड करने का, नंबर पे कोड सेंड करने का एंड एंटर पासवर्ड करने का। सो यहाँ हमारे पास ईमेल नहीं है, नंबर नहीं है, क्योंकि ये हैकर ने अपना ऐड कर चुका है। आप लोगों ने यहाँ पे no longer have access to these वाले लास्ट, सबसे लास्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने गेट बैक ऑन फेसबुक वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो ये इंटरफेस आपको काफ़ी सारे प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। ये इंटरफेस अगर आपके अकाउंट में आ रहा है तो आपका हैक्ड अकाउंट यहाँ पे रिकवर नहीं होगा, बट आप यहाँ पर आपको घबराना नहीं है, आपको सॉल्यूशन भी मिलेगा। जस्ट आपका अकाउंट जो हैक हुआ है, हैक होने से पहले आप जिस भी ब्राउजर में, जिस भी एप्लीकेशन में अपने अकाउंट को लॉगिन करते थे, यूज करते थे, आप लोगों ने उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। सो मेरे पास जो मेरा अकाउंट हैक हुआ है वो यहाँ पे इस दूसरे ब्राउजर में यूज करता था एंड यहाँ पे देख सकते हो वही सेम अकाउंट है। अब आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों ने फिर से अपने ब्राउजर में, अपने एप्लीकेशन में फाइंड योर अकाउंट वाला ऑप्शन ओपन कर लेना, चाहे आपका फेसबुक हो चाहे आपका एफ बी लाइट हो, ठीक है। तो यहाँ पे फाइंड योर अकाउंट वाले ऑप्शन पर जाना है एंड ईमेल वाले ऑप्शन को ओपन करना है एंड आपका अकाउंट का जो भी नेम था वो यहाँ पर सर्च कर लेना है। फिर से अगेन वही प्रोसेस करना है एंड जो भी अकाउंट था वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद अब ट्राई अनदर वे वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे फिर से आपको no longer have access to these वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप लोगों ने फिर से इस पर ट्राई करना है। ट्राई करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से सेम प्रोसेस, सेम प्रॉब्लम यहाँ पे देखने को मिल रही है। बट आप लोग सोचोगे कि अब हमारा अकाउंट कैसे ओपन होगा। भाई ये वीडियो अभी खत्म नहीं हुई है, यहाँ पे अब मेन प्रोसेस स्टार्ट होता है। अब आप लोगों ने क्या करना है, जो भी आपके ईमेल पे आपका ईमेल रिमूव करने का नोटिफिकेशन मिला था, आप लोगों ने अपनी ईमेल को ओपन करना है, अपने जीमेल को ओपन करना है एंड जो भी मेल मिला था आप लोगों ने उस नोटिफिकेशन को ओपन कर लेना है। सो यहाँ पर did you just remove your email address, यहाँ पे मुझे जो नोटिफिकेशन मिला था मैंने इसको ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको दिस is wasn't मी वाला ऑप्शन देखने को मिल सकता है या फिर इसकी जगह पे सिक्योर योर अकाउंट, दो तरह से मिल सकता है, कुछ भी मिल सकता है, ठीक है। तो आप लोगों ने उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सिक्योर योर अकाउंट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप लोगों ने फिर से सिक्योर अकाउंट पर क्लिक करना है एंड आप लोगों ने दो से तीन बार यहाँ पे secure your account, secure your account कर देना है। सो यहाँ पे आपका अकाउंट जो है यहाँ पे देख सकते हो, मैं फिर से आपको करके दिखा देता हूँ लाइव। यहाँ पे आपका अकाउंट यहाँ पे ओपन होने वाला है।
आप लोगों ने यहाँ पे फिर से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो अकाउंट है वो रिकवर हो चुका है। एंड रिकवर होने के बाद एक न्यू प्रॉब्लम में जा चुका है, जो कि your account has been locked, मतलब हमारा अकाउंट लॉक हो चुका है। हम इसको अनलॉक भी आसानी से कर लेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है। एंड जो भी पर्सन इस वीडियो को देख रहा है सबसे फर्स्ट यहाँ पे इस वीडियो को LIKE कर दें एंड चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। एंड जो भी नेक्स्ट वीडियो आएगी हैक्ड अकाउंट को रिकवर करने की, जिस भी अकाउंट में आपका सिर्फ नंबर ऐड था, ईमेल ऐड नहीं थी, उन अकाउंट को रिकवर करने की यहाँ पे वीडियो का वेट करना है। आप लोगों को ईजिली से वो वीडियो मिलने वाली है। आप एंड अगर आप लोगों से आपका हैक्ड अकाउंट रिकवर नहीं होता है तो आप लोग हमें इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। इंस्टाग्राम का यूजर नेम वीडियो की स्क्रीन पे भी आपको शो हो रहा है। जस्ट आप लोगों ने इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो करके हमें मैसेज करना है एंड हम आपका अकाउंट रिकवर कर देंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को LIKE एंड चैनल को SUBSCRIBE करके जरूर रखें। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की लेटेस्ट ट्रिक के साथ।